बढ़ते हैं अगली खबर के साथ। जेएमएम से वरिष्ठ नेताओं का मोहभंग होता जा रहा है। 30 अगस्त को चंपाई सोरेन बीजेपी में शामिल होंगे, वहीं लोबिन हेम्ब्रम भी जल्द कमल का दामन थामेंगे, जबकि जेएमएम के कद्दावर नेताओं में शामिल स्टीफन मरांडी ने कहा है कि पार्टी में तरजीह नहीं मिल रही है, बावजूद जेएमएम को जिंदा रखने के लिए पार्टी में रहना है। देखिए ये रिपोर्ट।
सीनियर नेताओं का मोह भंग, लोबिन के बाद अब स्टीफन का भी बड़ा बयान। जेएमएम में वरिष्ठ नेताओं को तरजीह नहीं, जेएमएम में कद्दावर नेताओं की कद्र नहीं है, पार्टी में उन्हें तरजीह नहीं मिल रही है। लोबिन हेम्ब्रम के बाद अब स्टीफन मरांडी ने भी ये आरोप लगाए हैं। स्टीफन मरांडी ने कहा है कि यह सच है कि जेएमएम में बड़े नेताओं को जो तरजीह मिलनी चाहिए वो नहीं मिल रही है, लेकिन फिर भी पार्टी को बचाना है। स्टीफन ने क्या कहा है ये सुनिए।
वरिष्ठ नेता जो हैं, आप जैसे सरीखे जो वरिष्ठ नेता हैं पार्टी में, उनको वो तरजीह नहीं मिल पा रहा है, वो कद्र नहीं है पार्टी के अंदर में। वाकई ये बात, इस चीज को स्टीफन मरांडी भी महसूस करते हैं?
ये निश्चित रूप से निश्चित रूप से ये हम महसूस कर रहे हैं। इसके बावजूद भी पार्टी पार्टी है, पार्टी को कैसे जिंदा रखना है और इस पार्टी को जिंदा रखने के लिए निश्चित रूप से हमें वैसे ही मेहनत करना पड़ेगा जैसे हमने शुरू में मेहनत किया था और इस पार्टी को Jharkhand के हित में, Jharkhand के लिए हमें जिंदा रखना है।
जेएमएम के कद्दावर नेताओं में चंपाई सोरेन, लोबिन हेम्ब्रम और स्टीफन मरांडी का नाम शामिल है। पार्टी में मिले दर्द से आहत चंपाई सोरेन अब कमल का दामन थामने जा रहे हैं। वहीं लोबिन हेम्ब्रम भी जल्द बीजेपी में शामिल होंगे। लोबिन हेम्ब्रम का भी आरोप है कि जेएमएम में सीनियर नेताओं की अनदेखी हो रही है।
जिस तरह से हम लोगों ने आंदोलन किया इस राज्य को लेने के लिए, शुरू से ही आंदोलन करते रहे, बहुत तरह का आंदोलन हुआ, आर्थिक नाकेबंदी वगैरह हुआ बहुत, और इतना हम लोग खटे, इतना काम किए हैं। तो आज उस आदमी को कहीं अगर जगह नहीं मिले, तरहीज नहीं मिले, तो हर आदमी को ये दुख होगा ही। तो हमको भी तो लगता है तो आज ये किसी से आज तक कोई मशवरा नहीं किया। सीनियर हम लोग हैं, इसमें हम दावा ठोक के बोलते हैं कि हम लोग सीनियर में से हैं, और कभी भी इन्होंने नहीं सोचा कि कुछ सीनियर लोगों को बैठा करके हम राज्य के हित में, सरकार के हित में बात करें कि क्या अच्छा होगा, क्या बुरा होगा, उसको हम लोग आपस में बात करना चाहिए, कुछ तो मशवरा लेना चाहिए। तो सब कुछ नहीं किया, लेकिन लोगों को दुख है लेकिन बोल नहीं पाता है। लेकिन हम बर्दाश्त नहीं करते हैं सही चीज़ को बोलने के लिए, हम हर बार तत्पर रहते हैं। हम बोलते हैं तो हम ही खराब हो गए।
2005 में टिकट कटने से नाराज स्टीफन मरांडी ने तीर धनुष छोड़ दिया था और चुनावी मैदान में हेमंत सोरेन को पटखनी दी थी, लेकिन बीजेपी के विचारधारा से अलग राजनीति के कारण वो कमल नहीं थाम सके।
उनकी राजनीति एक विशेष समुदाय के इर्द गिर्द टिकी है और यही कारण है कि स्टीफन मरांडी ने घर वापसी की और JMM में सीनियर नेताओं को सम्मान नहीं मिलने के बावजूद पार्टी को जिंदा रखने की बात कही है। News11 Bharat के लिए रांची से राकेश कुमार की रिपोर्ट।
वापस से हमारे साथ हमारे संवाददाता राकेश जुड़ रहे, सीधा उनका रुख कर लेते हैं। राकेश, उससे पहले हमने चंपाई प्रकरण पर बातचीत की कि क्या कुछ वहां समीकरण बन रहा है, लेकिन अगर अंतरकलह की बात कर ले या फिर जो खुलकर अब नेता सामने आ पा रहे हैं, आपने स्टीफन मरांडी से बातचीत की, उन्होंने कहा कि JMM के भीतर वो तवज्जो या फिर वो जो मिलनी चाहिए इज्जत वो नहीं मिल पा रही है वरिष्ठ नेताओं को। तो क्या JMM से वरिष्ठ नेताओं का मोहभंग होना आने वाले विधानसभा चुनाव में थोड़ी मुश्किलें का सामना कर जो है वो खड़ा कर सकता है इस राजनीतिक पार्टी के लिए?
अब बिल्कुल देखिए, समय के साथ Jharkhand मुक्ति मोर्चा में कई बदलाव हुए हैं और वो बदलाव ही है जिस वजह से ये नेता इस बात को महसूस कर रहे हैं कि अब जो सीनियर मोस्ट नेता है पार्टी के अंदर में, चाहे वो नलिन सोरेन हो, चाहे स्टीफन मरांडी सरीखे नेताओं की बात कर ले, तो उनको ये महसूस हो रहा है कि पार्टी के अंदर में अब वो तरजीह, वो इम्पोर्टेंस नहीं मिल पा रहा है जो एक वक्त गुरुजी के समय में मिलता था।
हम्म। हम्म।
कमान भले ही गुरुजी के हाथ में है, गुरुजी पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष जरूर हैं, लेकिन पार्टी जो रन किया जा रहा है वो हेमंत सोरेन के तरफ से किया जा रहा है, वही पार्टी को रन कर रहे हैं, पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष हैं। और वैसे भी आप देखें तो गुरुजी स्वास्थ्य कारणों की वजह से अब बहुत सक्रिय Jharkhand की पॉलिटिक्स में उस तरीके से नहीं है।
जी। हम्म।
तो समय के साथ चीजें बदली हैं और उस बदलाव को ये नेता भी महसूस कर रहे हैं। और कल आपने देखा होगा कि लोबिन हेम्ब्रम ने भी ये बात कही, जब उनसे बातचीत हो रही थी तो उन्होंने कहा कि देखिए अब पहले वाली बात नहीं रही, सीनियर नेताओं को वो इम्पोर्टेंस नहीं दिया जाता, बड़े फैसलों में कोई रायशुमारी नहीं की जाती है।
हम्म।
और आज स्टीफन मरांडी भी इस बात को कहते हुए नजर आए। तो एक एक सुगबुगाहट और एक तरीके से अब JMM में इस बात को लेकर चर्चा तो है और चर्चा अब धीरे धीरे करके जोर भी पकड़ रहा है कि क्या वाकई जो सीनियर नेता हैं उनकी अनदेखी हो रही है और ये अनदेखी अब पार्टी पर कितना भारी पड़ेगा ये देखना भी होगा, क्योंकि सामने चुनाव है और इसी तरीके से अगर नेता खुलकर अपनी बात कहने लगे और सबको ये महसूस होने लगे कि नहीं अब परिस्थितियां उस तरह की, की नहीं रही, तो कुछ लोग परिस्थितियों के अनुकूल खुद को ढाल लिए, कुछ नहीं ढाल सके तो वो दूसरे पार्टी में चले गए।
हम्म। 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 हम्म।
तो Jharkhand मुक्ति मोर्चा का ये इतिहास रहा है, कई बड़े दिग्गज चेहरे पार्टी छोड़कर गए, कई साल दूसरे दलों में रहे, अपना संगठन बनाया, लेकिन फिर बाद में वो वापस उनकी वापसी भी हुई Jharkhand मुक्ति मोर्चा में, और जो वापस नहीं आ पाए उनका क्या अंजाम हुआ वो पूरे Jharkhand देखा है वैसे नेताओं का।
हम्म।
तो Jharkhand मुक्ति मोर्चा की अपनी जो एक आइडियोलॉजी है वो आइडियोलॉजी के साथ Jharkhand मुक्ति मोर्चा आगे बढ़ रहा है, इसमें निसंदेह कोई शक नहीं है।
हम्म।
पार्टी पहले से ज़्यादा स्ट्रांग हुई है, पहले से ज़्यादा संख्या बल के लिहाज से अगर देखें तो जो विधायकों की संख्या है वो पूर्व के मुकाबले अब बहुत ज़्यादा मजबूत आप कह सकते हैं वर्तमान समय में पार्टी है।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर सीनियर नेताओं की इसी तरीके से अनदेखी होती गई तो ये एक अच्छा संकेत आप नहीं कहेंगे Jharkhand मुक्ति मोर्चा के लिए।
हम्म।
और Jharkhand मुक्ति मोर्चा के नेताओं को अब इस पर मंथन और चिंतन करना होगा, क्योंकि लोबिन हेम्ब्रम हो, चंपई सोरेन हो, तो ये बड़े कद के नेता हैं और गुरुजी के साथ चलने वाले नेता थे, लेकिन अब ये नेता दूसरे दल में जा रहे हैं, तो ऐसे में एक चिंतन और मंथन की जरूरत Jharkhand मुक्ति मोर्चा के अंदर भी है अब।
बिल्कुल। बिल्कुल राकेश, आप देखिए क्या कुछ समीकरण बनेगा और किस तरीके से JMM से वरिष्ठ नेताओं का मोहभंग नजर आ पा रहा है, ये देखने वाली बात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद राकेश आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये तमाम जानकारियां हमारे दर्शकों के साथ।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।